Hello friends, I welcome you all to my YouTube channel easemyinvestment. Vodafone Idea के एजीआर केस की मच अवेटेड HEARING आज ऑनरेबल कोर्ट में हुई है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इस HEARING की एक एक बात को डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। आज ऑनरेबल कोर्ट की HEARING में क्या हुआ है, स्टॉक का मूवमेंट अब आने वाले टाइम में कैसा रह सकता है, क्योंकि हमने देखा है आज एक फेवरेबल वर्डिक्ट के एंटिसिपेशन में पूरा दिन स्टॉक पॉजिटिव नोट पे ट्रेड करता रहा और तीन परसेंट के पास पॉजिटिव गेंस के साथ बंद हुआ। तो आज हम बात करने वाले हैं कि आज की कोर्ट में क्या-क्या डिस्कशंस हुए हैं और उसको लेकर स्टॉक पर आने वाले टाइम में किस तरह का इंपैक्ट पड़ेगा। फ्रेंड्स, आज पूरी एक्सपेक्टेशंस थी कि एजीआर को लेके फाइनल वर्डिक्ट जो है ऑनरेबल कोर्ट दे देगी, क्योंकि लास्ट HEARING में इन्होंने जो अपना जजमेंट है उसको रिजर्व कर लिया था। तो इस बात की आज पूरी उम्मीद थी कि पंद्रह साल या बीस साल का टाइम आज इनको मिल जाना चाहिए, जिसके एंटिसिपेशन में स्टॉक में काफ़ी जो है पोजीशंस बनी थी। पर कोर्ट ने जो HEARING है उसको एडजर्न कर दिया है फ्राइडे के लिए, और फ्राइडे को अब जो है फाइनल जजमेंट इस पर आना चाहिए। दोनों ही कंपनी एयरटेल और वोडाफोन ने पंद्रह से बीस साल का टाइम जो है मांगा था एजीआर के ड्यूज को पे करने के लिए। फ्रेंड्स, आ, अभी जो है स्टैगर्ड पेमेंट के वर्डिक्ट को लिए लेकर हमें थोड़ा वेट और करना होगा, क्योंकि आज की जो HEARING है वो थोड़ा कम चली है और उस पर किसी और बात को लेकर ज़्यादा डिस्कशन हुआ है, जिसकी वजह से कोर्ट ने उसको एडजर्न किया है। आज जो HEARING थी फ्रेंड्स वो दो बजे स्टार्ट होनी थी, पर वो तीन बजे स्टार्ट हुई है। उसके बाद में जो है कोर्ट ने जो आज मेजॉरिटी ऑफ HEARING हुई है वो इस बात को लेकर हुई है, वो टेलीकॉम कंपनी जो इंसॉल्वेंसी में जा चुकी हैं, एयरसेल और आरकॉम, उन पर जो एजीआर का ड्यूज है उसको लेकर कोर्ट बहुत सख्त है। उन्होंने सॉलिसिटर जनरल से क्लियर पूछा है कि गवर्नमेंट का क्या प्लान है उन कंपनी से ड्यूज को रिकवर करने का। फ्रेंड्स, इस न्यूज़ फ्लो का आरकॉम के शेयर पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा? अगर आपके पास आरकॉम का शेयर है तो आप, मैंने I section में आपके लिए लिंक डाला है, डिटेल में हमने आपको बताया है कि आरकॉम का शेयर इस न्यूज़ फ्लो पे दोबारा से मान के चलिए कि एक रुपये के नीचे जा सकता है, वहाँ शेयर होल्डर्स के लिए अब कुछ नहीं बचा है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप मान के चलिए कि लास्ट HEARING में इस बात के क्लियर इंडिकेशन मिल गए थे कि जो इनको टाइम है स्टैगर्ड वे में पेमेंट करने का वो मिल जाएगा, पर आज कोर्ट में उस बारे में ज़्यादा कोई बातचीत नहीं हुई है और अभी जो है इसके लिए हमें और वेट करना होगा। जो जस्टिस अरुण मिश्रा हैं जो इस बेंच को हेड कर रहे हैं, उनका जो रिटायरमेंट है तीन सितंबर से पहले, और उस बात के पूरे चांसेस माने जा रहे हैं कि अपने रिटायरमेंट से पहले उस पर फाइनल वर्डिक्ट दे के जाएँगे। इवन इस बात के चांसेस भी लग रहे हैं कि जो कमिंग फ्राइडे को जो HEARING एडजर्न हुई है वहां पर जो है इनको एक फेवरेबल वर्डिक्ट मिलेगा, इनको टाइम फ्रेम मिल जाएगा, क्योंकि सॉलिसिटर जनरल ने गवर्नमेंट इंडिया को जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं खुद इन कंपनी के लिए जो है टाइम मांगा था कि इनको 15 से 20 साल का टाइम मिलना चाहिए, तभी वो कंपनीज पेमेंट कर पाएंगी। और ये बात अभी कोर्ट को क्लियर कर दी थी कि हमारे पास spectrum as a ample security है और किसी भी तरह से ऐसा नहीं है कि हमारा ड्यूज स्टेक पर है। अगर ये डिफ़ॉल्ट करते हैं तो हम स्पेक्ट्रम को सेल करके जो है अपना ड्यूज पूरी तरह से रिकवर कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमने अपनी लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि अगर 15 साल का टाइम इनको मिल जाता है, जिस बात के पूरे चांसेस हैं, वहां पर भी जो इनका एनुअल आउटफ्लो होगा वो लगभग 6000 करोड़ के आसपास होगा। अब कंपनी इस बात को लेकर ऑलरेडी अपना बयान दे भी चुकी है कि हम जो है लगातार कॉस्ट कटिंग्स पे काम कर रहे हैं, IT integrations को लेके, इवन जो है एम्प्लॉयज़ को जो है काफ़ी जो है हम जॉब्स भी कम कर रहे हैं, एम्प्लॉयज़ भी कम कर रहे हैं, वर्क फ्लो फोर्स भी कम कर रहे हैं, ताकि हर तरह से जो है कॉस्ट को ऑप्टिमाइज़ कर सकें और उससे हम आने वाले एक से डेढ़ साल में चार हज़ार करोड़ रुपए के आसपास बचा लेंगे। यहाँ पर VODAFONE IDEA ने ये स्टेटमेंट भी दी थी कि कोर्ट से फाइनल वर्डिक्ट आते ही हम जो है नया इन्वेस्टर भी ढूंढ रहे हैं, जहां पर जो है जो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट कर सके। हम अपनी एसेट्स को मोनेटाइज करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स से हमारी बात चल रही है ऑप्टिक फाइबर बिजनेस को लेके, इंडस टावर में जो हमारी स्टेक है, और उसके बाद इन्वेस्टर्स से, तीनों जगह से हम जो है पैसा इकट्ठा करके पूरा कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करें और अपना मार्केट शेयर को गेन करें। फ्रेंड्स, अब जो HEARING है वो अगली फ्राइडे को है, तब तक आप मान के चलिए कि स्टॉक जो है फ्लैट टू पॉजिटिव मोड में रहना चाहिए, क्योंकि आज की HEARING में तो ज़्यादा कुछ बात नहीं हुई है, पर फिर भी इस बात की पूरी क्लियरिटी है इनको नेक्स्ट HEARING में पंद्रह साल के आसपास का टाइम मिल जाएगा। फ्रेंड्स, हमने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था, आज फिर हम आपको बता रहे हैं कि पॉजिटिव न्यूज़ पे जब ये स्टॉक ऊपर जाए, जिन्होंने नीचे के रेट पे लिया है उनको अपनी आधी कैपिटल निकाल लेनी चाहिए और आधी कैपिटल लगा के वेट करें कि आने वाले जजमेंट में क्या होता है, क्योंकि काफ़ी सारी रिपोर्ट्स एनालिस्ट ये बात बता चुके हैं कि जिस तरह से जियो फाइव जी को लॉन्च करने की बात कर रहा है तो वहाँ पर जो है टैरिफ को सडनली हाइक करना, क्योंकि कंपनी ये बात बोल चुकी है कि हमें एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर, एक सौ अस्सी रुपये, एक सौ सत्तर से लेकर एक सौ अस्सी रुपये का ए आर पी यू चाहिए एटलीस्ट जो है नो प्रॉफिट नो लॉस या सिर्फ एक्सपेंसेस को सर्वाइव करने के लिए। तो सडन जो है इतना ज़्यादा जो है कंपनी दो करोड़ के आसपास सब्सक्राइबर लूज कर चुकी है VODAFONE IDEA पिछले एक साल में, तो यहाँ पर सडन टैरिफ हाइक करना इनके लिए पॉसिबल नहीं है। तो इनकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो इतनी जल्दी रिजॉल्व होने वाली नहीं है। न्यूज़ फ्लो पे जब भी आपको पॉजिटिव मूवमेंट मिले जो इस वीक रहना चाहिए, आप की स्ट्रैटेजी यही होनी चाहिए कि जिन्होंने नीचे के रेट पे लिया है अपनी कैपिटल को निकाल लें, प्रॉफिट को इन्वेस्टेड रहने दें, और जिनके पास बड़ा चंक ऊपर के रेट पे भी है बारह रुपये ग्यारह रुपये, वो भी जो है अपना रेट आने पे अपनी आधी कैपिटल निकालें और छोटी जो है क्वांटिटी के साथ इस स्टॉक में बने रहें और आगे वाले डेवलपमेंट्स को देखें कि कंपनी जो है एजीआर के वर्डिक्ट के बाद किस तरह के डेवलपमेंट्स और मैनेजमेंट की कमेंट्री वहाँ पे क्या रहती है। फ्रेंड्स, अब फ्राइडे तक का वेट हमें करना होगा स्टैगर्ड पेमेंट की।
वर्डिक्ट के लिए। हाउएवर काफ़ी क्लैरिटी यहाँ मिल चुकी है कि यहाँ पर जो वर्डिक्ट है इनके फेवर में आना चाहिए। बस मेन जो मार्केट का फोकस है वो रहेगा टर्म्स एंड कंडीशंस पे कि ऑनरेबल कोर्ट वहाँ कोई फर्दर कंडीशंस तो नहीं लगाती है। दूसरा रहेगा इंटरेस्ट रेट पे कि स्टैगर्ड वे में जो पेमेंट करने की इनको परमिशन मिलेगी तो बचे हुए जो अमाउंट है उस पर इंटरेस्ट क्या लगाती है। नॉर्मली ये माना जा रहा है कि आठ से नौ परसेंट का इंटरेस्ट ऑनरेबल कोर्ट वहाँ पर इन पे चार्ज कर सकती है। फ्रेंड्स देखते हैं जैसे भी कोई डेवलपमेंट होगा हम आपको वीडियो बना के पोस्ट करेंगे। आप बने रहिए मेरे चैनल easemyinvestment के साथ। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी हो feel free to ask me in the comment section. और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरी हर वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.